I hope आपको पार्ट 1 में क्लियर हो गया था मल्टीप्लिकेशन का कॉन्सेप्ट, कैसे टेबल्स फॉर्म कर सकते हैं रिपीटेडली ऐड करके, multiplication on a number line and properties of multiplication. अब आज के पार्ट में हम देखेंगे multiplication by one digit number without grouping and regrouping and multiplication by two digit number without grouping and regrouping. चलिए देखते हैं। Hello students, welcome back to my channel Mrs Shikshawali. अगर मेरे वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज का हमारा टॉपिक है class3 multiplication part 2। तो आइए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो।
सो ये क्या है? ये है बॉल्स। कितनी बॉल्स हैं? 1 2 3 4। ठीक है। अब मेरा आपसे एक क्वेश्चन है, अगर हर एक बॉल की कॉस्ट है 5 rupees each, 5 rupees each, 5 rupees each, 5 rupees each, तो मुझे शॉपकीपर को कितना अमाउंट पे करना पड़ेगा बताइए? यस, एग्जैक्टली, आपने सही बताया। 5 + 5 + 5 + 5 करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपको कितना पे करना है, 20 रुपीज। या फिर आप क्या करते हैं, 4 बॉल्स है और कितने की है, 5 रुपीज ईच, तो क्या हो जाता है, 4 5 20 रुपीज। आपको मैंने पार्ट 1 में बताया था मल्टीप्लिकेशन क्या होता है, रिपीटेड एडिशन। I hope आपको पार्ट 1 में क्लियर हो गया था मल्टीप्लिकेशन का कॉन्सेप्ट, कैसे टेबल्स फॉर्म कर सकते हैं रिपीटेडली ऐड करके, multiplication on a number line and properties of multiplication. अब आज के पार्ट में हम देखेंगे multiplication by one digit number without grouping and regrouping and multiplication by two digit number without grouping and regrouping. चलिए देखते हैं। Now see the first topic, multiplication by one digit without regrouping. Without regrouping मतलब आपको कोई भी कैरी जनरेट नहीं होगा और कैरी को आपको कोई ऑपरेशन नहीं परफॉर्म करना है। चलिए देखते हैं। सबसे पहला एग्जाम्पल है 32 मल्टीप्लाइड बाय 3। ठीक है, ये वंस प्लेस है, ये टेंस प्लेस है। ठीक है, 2 डिजिट का नंबर है, उसकी किससे कर रहे हैं, 1 डिजिट नंबर से multiply कर रहे हैं। तो कैसे करते हैं हम, वंस वाले कॉलम की पहले करेंगे, सबसे पहले 2 3 6, फिर क्या करते हैं उसके बाद सेकंड स्टेप क्या होगा, टेंस वाले कॉलम की
3 3 ज़ा 9, 96 हमारा आंसर आ गया। अब एक इसमें lattice मेथड भी होता है। lattice मेथड क्या होता है, देखिए ये एक lattice बना ली हमने, इसको हम डिवाइड करते हैं 2 पार्ट्स में, ठीक। ये आ गया 32, ये यहाँ पर लिखते हैं 3, ठीक है। अब 3 की 2 से multiply करेंगे क्या आएगा 6, तो आप एक में लिखेंगे 0, एक में लिखेंगे 6, ठीक है। फिर 3 की 3 से करेंगे क्या आएगा 9, 0 लिखेंगे, एक में लिखेंगे 9, ठीक है। नाउ अब आप ऐड करेंगे कॉलम वाइज, ये वाला कॉलम 0, फिर ये पूरा देखो अभी तो 0 आ रहा है, आगे मान लो कैरी जब जनरेट होगा तो ये मेथड बहुत अच्छे से समझ में आएगा। ये देखो ये वाला कॉलम, ये क्या आएगा ऐड करके 9, और ये क्या हो गया 6। आंसर देखो lattice मेथड से भी 96 आया है और डायरेक्ट multiply से भी 96 आया है। चलिए एक और देख लेते हैं एग्जाम्पल। अब है 123 मल्टीप्लाइड बाय 2, ठीक है, वंस टेंस 100, ठीक। नाउ अब क्या करेंगे, पहले आप क्या करेंगे वंस वाला कॉलम करेंगे, 3 2 ज़ा 6, फिर टेंस वाला कॉलम करेंगे 2 2 ज़ा 4, फिर 100 वाला कॉलम करेंगे 2 1 ज़ा 2। सिंपल, ये आंसर हो गया। अब क्या इसका lattice मेथड भी देखते हैं, ठीक है ना। lattice आपने ड्रॉ कर लिया 3 डिजिट से, तो 3 कॉलम किए और सबको आधे में डिवाइड कर दो, डिवाइड कर दिया। Now 1 2 3 and यहाँ पर 2, 3 2 जा क्या आता है 6, क्या लिखोगे 0 6, 2 2 जा क्या आता है 4, क्या लिखोगे 0 4, 2 1 जा क्या आता है 0 2, ठीक है। नाउ ये कॉलम आ गया 0, फिर ये पूरा ध्यान से देखो, अभी आगे जब 0 की जगह कुछ और आएगा तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। 0 प्लस 2 2, फिर ये वाला कॉलम 0 प्लस 4 4 एंड this 6। देखो 246 246। आपको lattice मेथड भी आ गया, आपको सिंपल मेथड भी आ गया। अब देखते हैं विद रीग्रुपिंग। Now अब देखते हैं विद रीग्रुपिंग, मतलब अब कैरी जनरेट होगा। चलिए देखते हैं। 34 मल्टीप्लाइड बाय 2, नहीं 34 मल्टीप्लाइड बाय 3, सॉरी 34 मल्टीप्लाइड बाय 3, ठीक है। अब देखिए ये है हमारा वंस कॉलम, ये टेंस कॉलम, ठीक है। नाउ पहले इस कॉलम की करेंगे आप, 4 3 जा क्या आएगा 12, 2 यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है। 4 3 ज़ा 12 आ रहा है ना, तो ये वंस है, ये टेंस है, 2 यहाँ पर लिखेंगे वंस वाले कॉलम के नीचे देखो, और जो ये वंस है ये टेंस कॉलम पे है ना, तो ये कहाँ चला जाएगा, कैरी में। ना अब क्या करेंगे, इस वाले कॉलम की हो गई, अब इस वाले कॉलम की multiply करेंगे। 3 3 ज़ा 9 और एक 1 हमारा कैरी में उसको ऐड करेंगे। 3 3 ज़ा 9 प्लस 1 ये आ गया 10। This is your answer, ठीक है। अब lattice method देखिए, lattice method में क्या होगा, दो कॉलम बनाए क्योंकि 2 डिजिट्स हैं, 3 यहाँ लिखा, 4 यहाँ लिखा और 3 यहाँ लिखा, ठीक है। multiply मल्टीप्लाई, ठीक है। Now 3 4 ज़ा 12, 1 यहाँ लिखेंगे, 2 यहाँ। अब समझ में आया 2 डिजिट्स कैसे लिखते हैं। Now 3 3 ज़ा 9, 9 है तो एक जगह 0, एक जगह 9। अब देखिए कितने अच्छे से आप ऐड कर पाएंगे। ये कॉलम पहले सिर्फ इसमें 0 है 0, ये देखो ये जो एक डायगोनल वो बन रहा है क्वाड्रिलेटरल, इसको ऐड करो, 9 प्लस 1 क्या हो जाएगा 10, और ये जो अकेला बचा ये आ गया 2। आंसर सेम है। I hope आप समझ गए। चलिए एक और एग्जाम्पल देखते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। देखिए जल्दी से, 324 मल्टीप्लाइड बाय 3, ones tens 100, ठीक है। नाउ 4 की 3 से multiply, 4 3 ज़ा 12, 1 कैरी में जाएगा, ठीक है। 3 2 ज़ा, ये देखिए इसकी 3 2 ज़ा 6 और प्लस 1 क्या आएगा 7। फिर 3 की 3 से 3 3 ज़ा 9, 100 वाले कॉलम की भी तो होगी, 3 3 ज़ा 9, 972 आपका आंसर आ गया, ठीक है। अब देखते हैं इसका lattice method. 3 हमारे पास मल्टीप्लिकेंड में 3 हमारे पास डिजिट्स हैं, तो 3 2 4 multiply ये लिखा, इनको हाफ भी तो करो, ठीक है। 4 3 ज़ा 12, 3 2 ज़ा 6, 3 3 ज़ा 9। देखो अब कॉलम वाइज ऐड कर दो, ये एक ट्रायंगल, इसको ऐड किया 0, ये एक 9 प्लस 0 क्या आ गया 9, 6 प्लस 1 क्या आ गया 7, और ये क्या आ गया 2। हमारा आंसर 972 ही आया है। भाई नंबर के पहले अगर 0 लिखा होता है तो उसको क्या पढ़ोगे, 972, ठीक है। अगर मैंने 05 लिखा है तो आप उसको 5 ही पढ़ोगे, अगर मैंने 50 लिखा है तो आप उसको 50 पढ़ोगे।
Is it clear? चलिए नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। Now see this multiplication by 10, 100, 1000। आपके पास कोई भी नंबर हो, सपोज कीजिए 71 मल्टीप्लाइड बाय 10 या 243 मल्टीप्लाइड बाय 100 या 367 मल्टीप्लाइड बाय 1000। ठीक है, मैंने ऐसे ही एग्जाम्पल आपको बताने के लिए इतने सारे लिख दिए हैं। अब देखिए, आप जब 10 से multiply कर रहे हैं तो क्या करेंगे, 71 की 1 से करेंगे, क्या आएगा, 71 1 जा 71, और जितने जीरो होते हैं वो जीरो लगा देते हैं बाद में। Is it clear? Now 243 की 1 से करेंगे, 243 ही आएगा, जीरो कितने हैं, 2 जीरो, आंसर आ गया। 367 की 1 से करेंगे, क्या आएगा, 367, और जीरो कितने हैं, 3 जीरो, आंसर आ गया। ये तो हुआ 1 10 100 10 100 1000। ठीक, अब अगर आपके पास है 42 into 20, 42 multiplied by 20, अब क्या करेंगे, सिंपल 42 की आप 2 से multiply कर दीजिए। 42 की देखो 2 से करेंगे, 2 2 जा 4, 4 2 जा 8, 84 आया, लेकिन एक जीरो है तो एक जीरो लगा दिया। सिंपल, जितने जीरो है उतने जीरो लगा देंगे। ठीक है, ऐसे ही अगर आपके पास आ जाए 594 इंटू 300, तो क्या करेंगे, 594 की आप 3 से multiply करेंगे। देखिए 594 मल्टीप्लाइड बाय 3, 4 3 जा 12, 9 3 जा 27 प्लस 1 28 का 2 यहां आया, 5 3 जा 15 प्लस 2 17, क्या आया 1782, लेकिन दो जीरो भी है तो दो जीरो लगा दिए। मेरे कहने का मतलब आप समझ गए, सिंपली multiply करना है फर्स्ट नंबर से और जितने बाद में जीरो है उतने जीरो लगा दिए। एक जीरो है तो एक, दो है तो दो, तीन है तो तीन, आंसर आ गया। चलिए, आज मैंने आपको क्या बताया, multiplication by one digit and lattice method. अब देखते हैं आज का math fact. Now see today's math fact. Math fact क्या है, 1 is the only number which is its own reciprocal. Reciprocal क्या होता है, जैसे सपोज कीजिए 5 लिखा है, 5 का रेसिप्रोकल क्या होगा, मतलब उसका रिवर्स, मतलब उसका उल्टा करना है, क्या हो जाएगा 1/5। ठीक है, कोई नंबर सपोज लिखिए 2/3 लिखा है, फ्रैक्शन में लिखा है, इसका रेसिप्रोकल क्या होता है,
3/2, ठीक है। तो रेसिप्रोकल मतलब उसका रिवर्स। तो 1 एक ऐसा नंबर है जिसका रेसिप्रोकल करेंगे तो हमें 1 ही मिलेगा, बाकी कोई भी नंबर ऐसा नहीं है। अगर आपको पता हो तो मुझे बताइएगा, ठीक है। देखो 10 का रेसिप्रोकल करोगे तो क्या मिलेगा, 1/10 मिलेगा, ठीक है। सिर्फ 1 ऐसा नंबर है जिसका रेसिप्रोकल करेंगे तो हमें 1 ही मिलेगा। देखो 1/1 ही मिलेगा, 1/1 means 1। Isn't it interesting? So in this I have told you the unique concept of multiplication by one digit and lattice method. Keep watching my series for the rest part of multiplication and also watch part 1 and part 2. Thank you. Bye bye. Happy learning.
Thank you for watching my video. Please like, comment and subscribe my channel and also press the bell icon for the notification. Bye bye. Happy learning.